हलो एवरीवन वेल्कम पो आवर यूट्यूब चानल गाज आज की सेसर में हम लोग बात करेंगे कि क्लास 12 के मैस को कैसे 30 दिनों में कवर करें पूरा कंप्लीट कैसे कर ले अगर आप लोगोंने बिल्कुल भी नहीं बढ़ा है या कुछ पढ़ा भी है लेकिन उससे कुछ हो क्लास 12 परीद करेंगे पर लुकन पर्द सब्सक्राइब करने कि परलम देंडां परणा बढद आपको के आफ्यू नहीं पढ़ा कि यह पल्गcken का है की कई लोग में से लोग पढ़ना श्टार चपर दें से तो यहां पर आप लोग क्यों नहीं पड़े हो क्योंकि आप लोग कुछ और चक्करों में से लॉंडिया वाजी करेते सक्त लॉंडा बन रहते पापा की बड़ी बन रहते तो वह सब से कुछ नहीं होगा उन सब आदतों को छोड़ो अभी पिर एक दो महिने के लिए जंदित सामने वाले से यानि कि अपने आस-पास के इन्वारमेंट में ऐसे ढलो कि मुझे बस पढ़ाई करना है मुझे बाकी चीज़ों से मतलब नहीं मैं आज मार्केट नहीं जाओंगा आप खुद सब्जी लेके आजओ मुझे पढ़ाई करना भी मैस पढ़ना होके तो इस तरह इसके बाद क्या है हमारा उसके बाद देखो आप लोग टाइम टेवल सेट कर लो कि मैं आज तीन गंटे पढ़ूगा इस टाइम में पढ़ना एक नोट्स बनाना है नोट्स आपकी बनानी है एक इंपोर्टेंट फॉर्मूला वाली नोट्स जितने भी मैस के इंपोर्टे इंपोर्टेंट यहीं काम करके बहुत सारे बच्चे बिगड़ जाते हैं अच्छा मास नहीं स्कूर करते हैं तो यह सब छोड़ो कि आपको कैसे पढ़ाई करना है कि आप लोगे उसे ध्यान से समझो क्योंकि मैं अभी आपको वह प्रैक्टिकल टिप्स दे रहा हूं जिस और सब्सक्राइब कर करते हैं यह सब्सक्राइब करना घृंट ऑसके लंघ होगा इb यह दोनों आजाएगा और उसके बाद माना प्रूवाइट बस नहीं तो चप्टर किते हैं वन तो त्री फोर फाइट नाइट एक चैप्टर में जब आ जाता है एक चैप्टर में जब आप लोग अगर नहीं पढ़ रहे हो आगे बहुत दिक्कत होगा बहुत ही ज़्यादा अगर आपको अपने उपर उपर उस तरह से मैं जैसे किया था उसी तरह से कैसे मैं एक महीने गंदर पूरा एक और फिर से पढ़ाता मैं इसी प्रैक्टिकल टिप्स को मैं आप से लिटे साथ सेर करता हूं अब देखो ध्यान से आपके पास कितने चैप्टर्स हैं आप इन में से कुछ ऐसे चैप्टर्स को सॉट लिश्ट करो जो बहुत ही इंपोर से घ्रीफ यहां पर टीन है और यहां पर यहां पर यह माइन टीन है तो इस चैप्टर के लिए हमख 15 दिन देगे क्यों न दे बताओ सबसे पहले मैं सबसे आसान चक्टर मैंट्रिक से सुरू करने की बात कर रहा हूँ कि मैं क्या पढ़ना क्टा मैंट्रिक्स की सबस्टक्षर क्र अब कुछ प्रप्रटीज है इन्वर्स ने आपको पढ़ने इड्वाइं इन वर्स यह सा हुता है तो देखो मैं अब भी आपको practically बता रहा हूँ कि आपको matrix कैसे पढ़ना है बहुत ही आसान होगा आपनों क्या करने matrix chapter निकालो सबसे पहले आपको क्या करो उस matrix में जो important concept है क्याने की formula है जो ही है मतलब theory है उसे पढ़ने की कोशिद करो क्या करता है बच्चा की सीज़े एक सपसाइज लेकर बैठ जाता है के पढ़ने उस topic के ऊपर examples देखो examples करने की कोशिज करो examples बहुत ही आसान होते हैं उसी के ऊपर questions बनते हैं जो आपके concept होते हैं examples करो उसके बाद examples जब कर लोगे ना आधा कान आपका वहीं पर हो जाता है क्यों क्योंकि examples जो है ना वही exercise में दिया रहते हैं उसे थोड़ा सा कर दिया जाता है तो फिर उसके बाद आप लोग exercise करने की कोशिज करो exercise करने के पाद आप लोग क्या हो जाएगा यहीं तो करने था इसे करने के लिए देखो सबसे पहले concept को समझने में आप लोग कितना दिन दोगे करते हो कम से कम तो आप दो घंटे concept समझो दो घंटे concept समझो और एक घंटे examples करो आज हा आपका matrix करने के पचास question है तो पचास में से ऐसा करो कि देखो कि पहला question में क्या हो दूसरा तीसा उसी तरफ है कोई नहीं मैं इमेजिन कर सकता हो कि हाँ हो जाएगा तो ऐसा ने क्यों हो जाएगा मतलब कभी लोग कभी कभी देख भी लिया करो कि मैं वह सोच जो रहा हूं वही राइक नहीं तो पचास में से ऐसे पच्चेस तीस question से लेक्ट करो जो बहुत ही important है और उसे करने की तो प्रपटीज को आप समझने में दो घंटे नहीं चाहिए एक घंटे में एक घंटे भी काफी है आधे गंटे में पूरा प्रपटीज समझ जाओगे बहुत ही आसान है तो प्रपटीज समझने के बाद आपको इसके questions लगाने शुरू कर दिना है तो आपके जिस तरह से आपका स्पीड है उसी तरह से आप बुक सेलेक्ट करोगे बहुत ज्यादे कुशन होगा नहीं करपाओ उतना एक महीं के अंदर तो में इस सबसे इंपोर्टेंट है मैं आरेडी बता चुका हम आप लोगो तो क्याल कॉंटिटी जो बहूत ही आसान चैप्टर है तो इसको आपको जो है ना दो दिन में करना है क्योंकि इतना च्प्रेटर शोटा सा चैप्र ने अधिन जांति का यह चाहिंट ऑप पूरा चैप्टर बनाओ तो एक फॉमला के पार एक चैप्टर बनाओ तो प्रमाला प सब्सक्राइब करो और उसके बाद क्वेश्चन लगा तो कम से कम चार दिन होगा क्यों नादे में चार दिन क्यों दे रहे हैं तो लंबा सा सब्सक्राइब करना उसके बाद आपनों काफी है इसके बाद आते हैं इसके बाद आते हैं अगर आपको पूरा आगया है जैसे सबसक्राइब कर दो चार दिन काफी है क्यों कि देखो इसमें क्या पढ़ने पार्स इंटिवसिंट में यहां तो चार दिन आपसे बाद ने पड़ेगा हर टॉपिक को कम से कम से देने पड़ेंगी एक टॉपिक होता है यहां पे चैप्टर जैसा बन जाता है थे बहु आपका और लेडी फर्मुला याल हो जाएगा वस इंडिफिनिट का फर्मुला यूज करना होता है और प्रप्रटीज अप्लाइग करना पड़ता है प्रप्रटीज आपको एक घंटे में पूरा समझ जाओगे अच्छे ध्यान से समझने कि उसके बाद आपको आपको इंडिफिनिट इंटिगरेशन आ जाता है तो आसानी से समझ करना क्या है यहां पर हम लोगो इससे देंगे दो दिन क्योंकि एक दिन में आपको प्रप्रट समझना होता है यह दो ज्यादा कोश्चन में नहीं है और इसके बाद दिफिरन्सियल इक्वेशन यह बहुत ही इंपॉर्टन सेक्षिन है इसमें आपको तीन चाहर ताइप की पढ़ने परते हैं होमोजीनियस लीनियर तो यह सब आसान है इसे आप लोग क्या करो कॉंसेप करो का आपको तीन गी तो अब हम लोग अगर देना यह बहुत है तो आपको इसे करने में लग जाएंगी कम से कम आपको तीन गी तो यहां पर 22 डेज में लोग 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 पूरे मैं को कवर कर लिया है कुछ चैप्र को चोड़के देंको थी बहुत ही इंप्वाटेंट है इसे आपको तीन दी दिन आ पर गया क्योंकि इसमें प्लेन आता है तो प्लेन में थ्वरा ज्यादा फर्मूला है इसके प अब जो हमारा है वह है प्रोग्याबिलेटी प्रोग्याबिलिटी असे आसान चैप्र लेंगे बस डारीट को फर्मूला बनता है उसी के आपको बन जाते हैं तो यह आपका आसान सा चैप्र दो दिन में इसे कर लेना आपने दो दिन बहुत हो गया इसके लिए क्योंकि इस लेकिन उसका थूरा सो यहां पर मॉडिफिकेशन होता है यहां पर डोमें रेंज कोडों में इनवर्स यहीं से होता है तो यह भी आसान सा चैप्टन है एक निमें पूरा कर लोगे आप लोग मेरे को लगता है इनवर्स प्रिप्नोमेट्र फंक्शन जो है यह बस इनवर्स के उपर तुम फॉर्मुला आपको कैसे याद करने याद नहीं करने रटा नहीं मारना है कोस्टन्स लगाने उसके पर एक्जाम्पल्स करवे फॉर्मुला याद हो जाएगा समझ माया बात अच्छा लगा थैंक्यू वॉचिं इस वीडियो में वैसे पर कोई तुम्स को लेकि आपको मुझे वहां पर बता सकते हैंक्यू मुझे मुझे उस वीडियों